नमोकार मंत्र है न्यारा, किसने लाखों को तारा।
नमोकार मंत्र है न्यारा, इसने लाखों को तारा।
इस महामंत्र का जाप करो, भवजल से मिले किनारा। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो उवछायाणं, नमो लोये सर्वसाहुणं। एसो पंचणमुक्कारो सव्व पावपणासणो मंगलाणं चे सव्वेसी पढमम हवई मंगलम्। नमोकार मंत्र है न्यारा, किसने लाखों को तारा।
नमोकार मंत्र है न्यारा, इसने लाखों को तारा।
इस महामंत्र का जाप करो, भवजल से मिले किनारा। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो उवछायाणं, नमो लोये सर्वसाहुणं।
श्री Sohanraj Tater का जन्म स्वतंत्रता पूर्व राजस्थान राज्य के रेगिस्तानी बाड़मेर जिले के एक छोटे से गांव कानोड़ में एक मध्यम वर्गीय जैन परिवार में 5 जुलाई 1947 को हुआ था। बाड़मेर पाकिस्तान की सीमा से सटा हुआ है और वहां जीवन बहुत कठिन है। गर्मियों के दिनों में रेतीले तूफान वहां की रोजमर्रा की घटना है। मध्यम वर्गीय परिवारों में जन्म लेने वालों के लिए ऐसे विषम स्थान पर जीवन यापन करना आसान काम नहीं है। उन्हें जीवन में कुछ उपलब्धि प्राप्त करने के लिए कठिन संघर्ष करना पड़ता है। एक प्रसिद्ध कहावत है कि एक दृढ़ निश्चयी व्यक्ति न केवल अपना बल्कि अपने परिवार और समुदाय का भाग्य भी बदल सकता है। ये कहावत Sohanraj Tater पर शत प्रतिशत सही उतरती है।
श्री Sohanraj Tater के पिता श्री मुल्तान मल घरेलू उपयोग की वस्तुएं बेचने वाले दुकानदार थे और कानोड़ में उनकी दुकान थी। उनकी माता श्रीमती चंपा देवी एक सरल हृदय गृहिणी थी और वह अपने परिवार के प्रति पूर्णतया समर्पित थी। श्री मुल्तान मल और श्रीमती चंपा देवी दोनों को ही शिक्षा प्राप्त करने का अवसर नहीं मिला, क्योंकि उन दिनों कानोड़ गांव में कोई विद्यालय ही नहीं था। गांव में बिजली और सड़कें जैसी मूलभूत सुविधाएं भी नहीं थी और पीने के पानी की बड़ी भारी कमी थी। वहां के लोग परंपरागत तरीकों से वर्षा जल को संरक्षित करते थे और पूरे वर्ष भर तक पीने और अन्य कार्यों के लिए उसी जल का प्रयोग करते थे। उनके माता-पिता अत्यंत सीधे साधे, सरल हृदय, ईमानदार और धार्मिक प्रवृत्ति के थे। उनके पिता श्री मुल्तान मल ने ये गुण अपने पिता श्री हेमराज और अपनी माता से विरासत में प्राप्त किए थे। Sohanraj Tater के माता-पिता नम्रता और सादगी की साक्षात प्रतिमूर्ति थे और वे अपने बच्चों की शिक्षा के प्रति अत्यंत सचेष्ट और जागरूक थे। वे दोनों ही अत्यंत परिश्रमी और धार्मिक स्वभाव के थे। Sohanraj Tater ने भी ये गुण अपने माता-पिता से विरासत में प्राप्त किए। उनके माता-पिता जैन धर्म की श्वेतांबर शाखा के तेरापंथ संप्रदाय के अनुयायी थे, जो लगभग 250 वर्ष पूर्व आचार्य भिक्षु द्वारा प्रारंभ किया गया था। इस संप्रदाय के अनुयायी धर्म संघ में अगाध श्रद्धा रखते हैं और आचार्य इस संप्रदाय के प्रमुख होते हैं। इसके वर्तमान आचार्य श्री महाश्रमण हैं। Sohanraj Tater पांच भाइयों और चार बहनों में तीसरे नंबर की संतान है। बचपन से ही Sohanraj Tater अपने सभी भाई बहनों से अधिक बुद्धिमान और अध्ययनशील हैं। प्रारंभ में ही वे अत्यंत परिश्रमी, सीधे, सरल, विनम्र और मृदुभाषी रहे हैं और विरक्ति का जीवन बिताते रहे हैं। इनकी दूसरी कक्षा तक की प्रारंभिक शिक्षा कानोड़ गांव के ही विद्यालय में हुई। यह विद्यालय केवल दूसरी कक्षा तक ही था, इसलिए उन्हें किसी दूसरे विद्यालय में भेजना पड़ा। उनके माता-पिता ने उन्हें अपने दूसरे निवास स्थान बाड़मेर जिले के जसोल गांव में भेज दिया, जहां उन्हें राजकीय माध्यमिक स्कूल में प्रवेश मिल गया। इस विद्यालय में उन्होंने आठवीं कक्षा तक शिक्षा प्राप्त की। ये विद्यालय उस क्षेत्र के सबसे अच्छे माध्यमिक स्कूलों में से एक था। वह अपने माता-पिता के साथ रहकर ही शिक्षा प्राप्त कर रहे थे। जसोल के माध्यमिक स्कूल में वह विद्यार्थी संघ के अध्यक्ष सचिव रहे। वहां से वर्ष 1961 में पूरे विद्यालय में प्रथम स्थान से आठवीं कक्षा उत्तीर्ण करने के पश्चात उच्च अध्ययन के लिए उन्हें जोधपुर भेजा गया। जोधपुर संभागीय मुख्यालय था और अच्छी शैक्षणिक सुविधाओं के लिए जाना जाता था। जोधपुर में उन्होंने महेश उच्च माध्यमिक विद्यालय में प्रवेश लिया, जहां से उन्होंने कक्षा 9 से 11 तक की शिक्षा प्राप्त की। यहाँ भी वे वर्ष 1961 से 1964 तक छात्र संघ के अध्यक्ष और सचिव रहे। वह हमेशा से एक मेधावी और सर्वाधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थी रहे।
महेश उच्च माध्यमिक विद्यालय में अध्ययन करते हुए कक्षा 9, 10 और 11 में प्रथम स्थान पर रहे और वर्ष 1961 में उच्च माध्यमिक परीक्षा में संपूर्ण राजस्थान में शीर्ष स्थान पर रहे। इस प्रकार उन्होंने न केवल अपने परिवार बल्कि अपने गांव और समाज को भी ख्याति दिलवाई। इतना सब कुछ होने पर भी उनका जीवन आसान नहीं था, बल्कि बहुत कठिन और कांटों से भरा हुआ था। उच्च माध्यमिक परीक्षा में संपूर्ण राजस्थान में शीर्ष स्थान पर रहने के कारण उन्हें वर्ष 1964 में एमबीएम इंजीनियरिंग कॉलेज जोधपुर में प्रवेश मिला और उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग शाखा में प्रवेश लिया। वर्ष 1965 उनके लिए एक निर्णायक मोड़ साबित हुआ। इसी वर्ष में उनका विवाह लक्ष्मी देवी से हुआ। श्रीमती लक्ष्मी देवी Sohanraj Tater के लिए सर्वाधिक आदर्श जीवन संगनी साबित हुई। वह भी बचपन से ही विरक्ति का जीवन जी रही हैं। Sohanraj Tater और श्रीमती लक्ष्मी देवी दोनों ही धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं और उन्हें यौन सुख प्राप्त करने में कोई रुचि नहीं है। विवाह होने पर इस नव दंपति ने अपने विवाह के पहले ही दिन से स्वेच्छा से दो वर्ष तक 1965 से 1967 तक ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करने की प्रतिज्ञा कर ली। एक नवविवाहित जोड़े के लिए ऐसी कठिन प्रतिज्ञा का पालन करना आसान नहीं था। एक प्रसिद्ध कहावत है कि जहां चाह होती है वहां राह निकल ही आती है। Sohanraj Tater और उनकी पत्नी वर्ष 1965 से 1967 तक तेरा पंथ संप्रदाय के मुनि श्री संपत मलजी स्वामी के घनिष्ठ संपर्क में रहे, जिन्होंने Sohanraj Tater को प्राकृत एवं संस्कृत में लिखित प्रतिक्रमण, 25 बोल, जैन सिद्धांत दीपिका एवं मनुशासनम नामक ग्रंथों को कंठस्थ करवाया। उन्होंने श्री Sohanraj Tater और श्रीमती लक्ष्मी देवी को एक जोड़े के रूप में जैन मुनि दीक्षा लेने के लिए प्रेरित किया। पति पत्नी दोनों ही ऐसा करने के लिए बहुत उत्सुक थे, परंतु ऐसा हो ना सका क्योंकि अभी तक उनके चरित्र मोहनीय कर्म का पूरा क्षयोपशम नहीं हुआ था। वर्ष 1965 से उन्नीस सौ उनसत्तर तक श्री Sohanraj Tater अपना अध्ययन जारी रखने और अपने चार भाई बहनों के अध्ययन का खर्च वहन करने के लिए अपने साथी विद्यार्थियों को प्राइवेट ट्यूशन पढ़ाया करते थे। इस अवधि के दौरान उन्होंने अपने सैकड़ों साथी विद्यार्थियों को उच्च गुणवत्ता वाली स्कूली शिक्षा प्राप्त करने और उसे जारी रखने के लिए प्रेरित किया। चूंकि श्री तातेड़ अत्यंत प्रतिभाशाली और बुद्धिमान विद्यार्थी थे और उनके मन में सीखने और ज्ञान प्राप्त करने की बड़ी भारी ललक थी, अतः उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ उनसत्तर में बीई मैकेनिकल डिग्री ऑनर से प्राप्त कर ली। यहाँ भी उन्होंने अपना पिछला रिकॉर्ड कायम रखा और वह न केवल प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण हुए बल्कि एमबीएम इंजीनियरिंग कॉलेज जोधपुर की बीई मैकेनिकल परीक्षा में सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया और इस प्रकार वह पूर्णतः प्रशिक्षित इंजीनियर बन गए। श्री तातेड़ तेरापंथ धर्म संघ के प्रति संपूर्ण हृदय से समर्पित हैं और उनके मन में आचार्य श्री महाश्रमण जी के प्रति अगाध श्रद्धा है।
उन्होंने हमेशा गुरुदेव तुलसी और आचार्य श्री महाप्रज्ञ के दिखाए पथ का अनुसरण किया। वे बहुत कम आयु में ही वर्ष 1965 से 1970 तक सरदारपुरा जोधपुर की जैन श्वेतांबर तेरापंथी सभा के सचिव रहे। वर्ष 1970 उनके जीवन का एक निर्णायक वर्ष साबित हुआ। इस वर्ष उनका राजस्थान राज्य सेवा आयोग द्वारा चयन किया गया और उनको राजस्थान सरकार की जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग में सहायक इंजीनियर के पद पर नियुक्त किया गया। राज्य सेवा में रहते हुए भी और आगे अध्ययन करने के लिए उन्होंने एमई उत्तीर्ण किया और उसमें भी प्रथम स्थान प्राप्त किया। चूंकि वे अपने कार्यों में बहुत मुस्तैद, प्रामाणिक और सच्चे रहे, अतः राजस्थान सरकार के द्वारा चार बार उनका सम्मान किया गया, जिसका विवरण निम्न प्रकार है। वर्ष 1970 में मात्र 90 दिनों में मथानिया से जोधपुर तक पानी लाने के लिए, वर्ष 1978 में नहर का पानी बीकानेर शहर के लिए लाने के लिए, वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में चूरू जिले के तीन सौ तिरपन गांवों की एशिया के सबसे बड़ी ग्रामीण जलापूर्ति परियोजना की क्रियान्वयन करने के लिए, वर्ष 1990 में बालोतरा में बाढ़ के दौरान जलापूर्ति कायम रखने के लिए अत्यंत मुस्तैदी के कार्य करने के लिए, वर्ष 1990 में बालोतरा में बाढ़ के दौरान जलापूर्ति कायम रखने के लिए अत्यंत मुस्तैदी से कार्य करने के लिए, कर्तव्य के प्रति अपनी समर्पण भावना और कठिन परिश्रम के कारण वह राजस्थान राज्य और संपूर्ण देश में साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में एक शोध विशेषज्ञ के रूप में और जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी शिक्षा के क्षेत्र में सुरक्षित और शुद्ध पेयजल उपलब्ध करवाने, सीवेज की निकासी की उचित व्यवस्था करने और क्षेत्रों को वायु प्रदूषण रहित रखने के क्षेत्र में एक जानी मानी हस्ती बन गए। श्री Sohanraj Tater हमेशा तेरा पंथ से जुड़े रहे और उन्होंने इस पंथ की सेवा और विकास के लिए अनवरत और अनथक का रूप में कार्य किया। धर्म संघ के प्रति अपार श्रद्धा एवं समर्पण और उसमें पूर्ण आस्था तथा सभी साधुओं और साध्वियों के प्रति आदर भाव रखने के कारण उन्हें कई बार सम्मानित और पुरस्कृत किया गया। वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में उन्हें अखिल भारतीय तेरापंथ युवक परिषद द्वारा युवक रत्न अलंकरण प्रदान किया गया। ऐसा सम्मान और सौभाग्य बिरलों को ही मिलता है। वर्ष 2010 में उन्हें दिगंबर जैन समाज द्वारा समाज भूषण की उपाधि प्रदान की गई। वर्ष 2008 में शिवाकाशी पूर्वी तमिलनाडु के द्वारा तेरापंथ समाज का समाज सेवा पुरस्कार, वर्ष 2009 में जसोल जैन विकास मंच सूरत द्वारा जसोल गौरव, वर्ष 2009 में राष्ट्रीय स्वतंत्र समता मंच द्वारा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार, वर्ष 2009 में दिगंबर जैन समाज द्वारा जैन ज्ञान विज्ञान मनीषी पुरस्कार, वर्ष 2009 में लखनऊ विश्वविद्यालय, लखनऊ, उत्तर प्रदेश के द्वारा योग रत्न पुरस्कार, वर्ष 2010 में राष्ट्रीय स्वतंत्र समता मंच द्वारा समरसता उत्कृष्टता पुरस्कार प्रदान किया गया। वर्ष 2010 में उन्हें वैकल्पिक चिकित्सा भारत एवं मलेशिया के रोहिणी संस्थान के द्वारा विशेष पुरस्कार भी दिया गया। वर्ष 2010 में उन्हें भारत नेपाल समरसता अंतर्राष्ट्रीय संस्थान द्वारा भारत नेपाल मैत्री पुरस्कार, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बनारस की भारतीय योग अकेडमी द्वारा वर्ष 2010 में फेलो पुरस्कार, वर्ष 2010 में लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ के द्वारा प्राकृतिक चिकित्सा रत्न पुरस्कार, वर्ष 2011 में भारत भूटान समरसता अंतर्राष्ट्रीय द्वारा भारत भूटान मैत्री पुरस्कार, वर्ष 2011 में फ्रेंडशिप फोरम ऑफ इंडिया नई दिल्ली द्वारा भारत सर्वोत्कृष्टता पुरस्कार, वर्ष 2011 में होलिस्टिक मेडिसिन सेलम द्वारा श्री पतंजलि महर्षि अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया। दिनांक 6 फरवरी 2012 को शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने के लिए उन्हें सोमनाथ संस्कृत विश्वविद्यालय वेरावल के दीक्षांत समारोह में राज्यपाल गुजरात सरकार द्वारा सम्मानित किया गया। दिनांक 2 मार्च 2012 को योग के क्षेत्र में अनुसंधान करने के लिए उन्हें उत्तर प्रदेश की संस्था रिम्स एंड आर सैफाई इटावा द्वारा भी सम्मानित किया गया। 20 मार्च 2013 को Indian Board of Alternative Medicine Kolkata संस्था द्वारा योग के क्षेत्र में विशिष्ट सेवाओं के लिए आपको योग पद्म भूषण अलंकरण से नवाजा गया। इसके अतिरिक्त आपको समय समय पर निम्न राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं द्वारा निम्न अवार्ड Vigyan Shri award Jain Digambar Samaj Udaipur for contribution in building science and spirituality. Swarna Samman Bhikshu Bodhi Sthal Rajsamand for building monks and nuns characters. Samaj Ratna Jain Shwetambar Samaj Sirohi for uplifting human moral social values in society. Jain Ratna Akhil Bharatiya Jain Ekta Manch Sansthan Udaipur for service towards humanity. Seva Chakra Puraskar All India Economy Survey Award Council New Delhi for service to society. India Award for Excellence in Education Friendship Forum of India New Delhi for excellence in education. Rashtriya Jyoti Award Global Brotherhood Forum New Delhi for social services. IJMER Award for 2014 IJMER Visakhapatnam for 50 years service to society. Shining Image of India All India Economy Survey Award Council New Delhi for excellence in education. Global Excellence Award Global Brotherhood Forum New Delhi for excellence in social services. Lifetime Achievement Award Adlila Foundation, New Delhi for service to humanity. Oswal Ratna Award, Oswal Samaj Jodhpur for social services. Bhamashah Alankaran, Rajasthan Government for donation for upgradation of building from middle to secondary school at Kannur, District Barmer, Rajasthan. Seva Shri Award, Narayan Seva Sansthan, Udaipur for help to disabled persons. Mother Teresa Seva Ratna Award, All India Economy Survey Council, New Delhi for lifetime services to society. SAARC Samrastha Award, Samrastha International Jaipur for service in education field. Rashtriya Gaurav Award, India International Friendship Society, New Delhi for service in education field. Icon of Philosophy Award, Sucharitha Visakhapatnam for psychology work. Lifetime Achievement, All India Economy Survey Council, New Delhi for lifetime services to society. Samrastha Karma Ratna Award, Samrastha International Congress, Nepal for social service. Best Personalities of India, Friendship Forum, New Delhi for welfare of Indian people. Felicitated by International Lions Club, Jodhpur, year 2015 for 50 years long contribution to society. Jain Padma Shri Kantisagar Shuri Smarak Trust, Mandwala for 50 years long services to humanity. Academic Jewel of India, Andhra Pradesh Editors Association, Visakhapatnam for long services in education field. Felicitated by Indira Gandhi Award for Excellence, Global Brotherhood Forum, New Delhi for selfless long service to society. Felicitated by Narayan Seva Sansthan, Narayan Seva Sansthan, Udaipur for financial help to disabled persons. Global Health Excellence Award, Economic Growth Foundation, New Delhi for long services to society in the field of health by yoga. Felicitated by Maulik Adhikar National Association, New Delhi for environment protection while serving in PHED as an engineer. International Achiever Gold Star Award, All India Development Association, Delhi, Dubai, 2015, given at Dubai, UAE for projecting Indian culture abroad. Felicitated by Akhil Bharatiya Darshan Parishad, Allahabad for great contribution to philosophy field. Vigyan Shri Award, Jain Digambar Samaj, Udaipur for contribution in blending science and spirituality. Swarn Samman, Bhikshu Bodhisthal, Rajsamand for building monks and nuns characters. Samaj Ratna, Jain Shwetambar Samaj, Sirohi for uplifting human moral social values in society. Jain Ratna, Akhil Bharatiya Jain Ekta Manch Sansthan, Udaipur for services towards humanity. Seva Chakra Puraskar, All India Economy Survey Award Council, New Delhi for service to society. India Award for Excellence in Education, Friendship from the India, New Delhi. Vigyan Shri Award, Jain Digambar Samaj, Udaipur for contribution in blending science and spirituality. Swarn Samman, Bhikshu Bodhisthal Rajsamand for building monks and nuns characters. Samaj Ratna, Jain Shwetambar Samaj, Sirohi for uplifting human moral social values in society. Jain Ratna, Akhil Bharatiya Jain Ekta Manch Sansthan, Udaipur for services towards humanity. Seva Chakra Puraskar, All India Economy Survey Award Council, New Delhi for services to society. Rashtriya Jyoti Award, Global Brotherhood Forum, New Delhi for social service. IJMER Award for 2014, IJMER Visakhapatnam for 50 years service to society. Felicitated by Indian Society of Gandhian Studies, Indian Society of Gandhian Studies, Pune, for spreading Gandhian ideology in school, colleges, universities. अच्छा स्कूल से ये। Felicitated by Indian Society of Gandhian Studies, Indian Society of Gandhian Studies, Pune for spreading Gandhian ideology in schools, colleges, universities. Shiksha Padma Bhushan Award, Indian Board of Alternative Medicines, Kolkata, for long time devotion to education, philosophy and yoga. Felicitated by Vandana Research Center, Vandana Research Center, Ranchi, for long time working with devotion in comparative religion field. Felicitated by IIT Mumbai and Mumbai University, IIT Mumbai and Mumbai University, Mumbai, for long time contribution in the field of Jainism and science. Felicitated by Indian Academy of Yoga, BHU, Indian Academy of Yoga, BHU, Varanasi, long services in the field of yoga. Acharya Bhikshu Pragya Samman, Vigyan Samiti Udaipur, for 50 years contribution to Jain Dharma Darshan. Jain Vishwa Bharati, जो तेरापंथी जैन धर्मावलंबियों के लिए एक अत्यंत पवित्र स्थान है, के विकास के लिए श्री Sohanraj Tater के योगदान को भुलाया नहीं जा सकता।
जब वह अधिशासी अभियंता के पद पर उन्नीस से उन्नीस चूरू नियुक्त थे, तब जैन विश्व भारती लांडनू के परिसर में अनेक उल्लेखनीय निर्माण कार्य करवाने में इनकी अहम भूमिका रही। उन्होंने वहां एक कुआं खुदवाने, एक भूमिगत पानी का टैंक बनवाने, एक ऊपर की पानी की टंकी बनवाने, पाइपलाइन बिछवाने, बिजली का वितरण करवाने और एक बिजली का जनरेटर लगवाने में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने अमरातयन और कला दीर्घा जैसी अनेक सुंदर इमारतों की डिजाइन बनवाने और उन कार्यों की देखभाल करने में भी सक्रिय भूमिका निभाई। वर्ष उन्नीस में श्री Sohanraj Tater ने अपना अधिकतम समय युवा वाहिनी के स्वतंत्र संचालन में लगाया। युवा वाहिनी युवाओं के विकास के लिए प्रतिबद्ध एक संगठन है और वर्ष उन्नीस को योगक्षेम वर्ष घोषित किया गया था। उन्होंने ये महत्वपूर्ण कार्य तब किया जब वे अखिल भारतीय युवक परिषद के उपाध्यक्ष के रूप में अपनी मानद सेवाएं दे रहे थे। आचार्य महाप्रज्ञ की अहिंसा यात्रा, अहिंसा को प्रोत्साहित करने के लिए की गई यात्रा के दौरान श्री Sohanraj Tater ने आचार्य श्री महाप्रज्ञ की प्रेरणा से और उनका आशीर्वाद और अपने परिवार की अनुमति से तेरा पंथ धर्म संघ की सेवा के लिए सरकारी नौकरी से स्वेच्छापूर्वक नियुक्ति ली। उस समय वे राजस्थान सरकार के जलदाय विभाग में सुपरिटेंडिंग इंजीनियर पद पर कार्य कर रहे थे।